रुक तेरे को बताता है, मेरे को गोली मारेगा क्या? ऐसे पोकड़ धमकियों को डरने वाला बंदा नहीं हूं मैं। फ्रैंकलिन का मामा आ चुका है, एक एक की पुंगी टाइट करने इधर। ओए साले, किधर है मेरा फ्रैंकलिन? अंजाम बुरा होगा हाँ क्या? हाँ तेरा क्या? जाके पहले आईने में खुद की बॉडी देख। चला है मेरे से टक्कर लेने। अच्छा तू पीछे नहीं हटेगा? एकच फाइट, वातावरण टाइट, बाप को भेजने की जरूरत नहीं है, वो भी हरेगा। दोस्तों फ्रैंकलिन के मामा को कोई हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो मार्केट का चप्पा चप्पा जाम करने की औकात रखता है। सारे कैदी अपने गुलाम बन गए। या! मैंने सुपर पावर ऑन नहीं किए, नहीं तो पूरी जमीन हाथ दूंगा, जमीन को भेगा भेगा पड़ जाएगा। और अगर कोई मेरे को मारने भी आता है तो अपने गुलाम उनको समझा देते हैं कि डॉन से पंगा मत ले, क्योंकि आपा का विषय बहुत हार्ड है। आपा के पास सुपर पावर्स का कार्ड है, आपा इधर पूरा मार्केट उठा रहे। गाइस इन कैदियों में फ्रैंकलिन नहीं है, उसको शायद बंद किया होगा या फिर कुछ काम पे लगाया होगा। चलो इस अफसर से बात करते हैं, और अगर नहीं माना तो साला एक उंगली से कुचल दूंगा। ए, अपना वशीला बॉडी देख के चलता है। छोड़ रहा है वो फ्रैंकलिन को प्रिजन से दस मिनट के अंदर, और अगर नहीं छोड़ा तो पूरा प्रिजन उठा लूंगा। छोड़ना ही पड़ेगा रे इनको, बाप से पंगा लेंगे क्या है पुलिस वाले? हाँ, ये 2500 किलो का पैर अगर किसी के ऊपर पड़ गया तो सीधा ढग में जाएगा। देख देख इसका क्या नियोजन चल रहा है, क्या मेरी चड्डी वटने का प्लान कर रहा है क्या पीछे से? हाँ, अपना पब्लिक बहुत कड़क है। ये देखो गाइस, अपना फ्रैंकलिन बिल्कुल सही सलामत है। चलो फ्रैंकलिन, तुम्हारे मामा से डर गई ये मामे, जल्दी से घर चलते हैं।
थंड थंड पानी मध्ये मजा येते खूप। गाइस मेरे को पौने को बहुत मजा आता है यार, कितने दिन बाद पौने को मिला इधर, दिल खुश हो गया। और दोस्तों मेरे को मामा के ऊपर पूरा भरोसा था, मामा मेरे को छुड़ा ही लेगा।
फ्रैंकलिन घर आ गया।
ये देखो इसका जापुक जुपुक चालू हो गया जब से फ्रैंकलिन घर पे आए, नुस्ता नाच रहा है। और अपना मामा देखो कैसे पुशअप लगा रहा है यार, इतना भारी शरीर इसको उछलता कैसे है, मेरे को ये प्रश्न पड़ा है। तो चलो दोस्तों, फ्रैंकलिन ने मेकअप कर लिया है और अभी हमें बहुत ही इम्पोर्टेंट काम के लिए जाना है। हमने अभी डिसाइड किया है कि आज का दिन हमें कैसे स्पेंड करना है। सबके विचार विनिमय के बाद ये डिसाइड हुआ कि आज हम ऑफ रोडिंग करने जाएंगे और ऑफ रोडिंग करते करते शिकार भी करेंगे। सो गाइस जल्दी से अपनी डिफेंडर निकालते हैं जिसे कि मैंने मॉडिफाई करवाया है। पहले हमारी वाइट कलर में थी, अब उसको गोल्डन रैप चढ़वा दिया है।
ये क्या लग रही है भाई अपनी डिफेंडर, क्या भागती है रे। वेट इंजन का पावर इतना है कि एक मिनट के अंदर मामा के घर पहुंच गए, क्योंकि हम ऑफ रोडिंग करने के लिए थार लेकर जाएंगे जो कि हमारे मामा की है। क्योंकि भाई उसका रीजन आपको आगे पता चल जाएगा। इसका मेंटेनेंस जरा सस्ता है, डिफेंडर का मेंटेनेंस इतना महंगा है कि घर बिकना पड़ेगा हमारा। एक तरह आपको पता ही है कि हमारी ऑफ रोडिंग की इतनी टॉप क्लास है। इस मॉडिफाइड थार के एलॉयज मुझे बहुत पसंद आए यार, एकदम ब्रांड लग रहे, देखो ना। और थार भी ऑफ रोडिंग के लिए एक बहुत अच्छी कार है ऐसा बोला जाता है। देख लेते हैं फिर आज। मुझे एक बार लोकेशन सिलेक्ट करने दो कि हमें किस लोकेशन पर शिकार करने और ऑफ रोडिंग करने जाना है। तो हम यहाँ पर मोकली जगह पर किधर भी जा सकते, पर मेरे को एक जगह पता है जहाँ पर बहुत बड़े-बड़े माउंटेन्स है और वहाँ पर जो ऑफ रोडिंग होगी उसका फील ही कुछ अलग होगा। Let's go, जल्दी से चलते हैं इस लोकेशन पर। We are arrived. दोस्तों ये देखो यहाँ पर कैसी रोड बना रखी है, क्योंकि भाई यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ आती जाती रहती है जो कि लोग पिकनिक पर आते हैं, यहाँ पर वन भोजन करते हैं और पहाड़ पर ट्रैकिंग करते हैं। लोग पैदल चढ़ते हैं पहाड़ पर, हम तो गाड़ी लेकर चढ़ेंगे। अबे तेरे को समझता नहीं क्या, पीछे से थार आई मतलब तेरी गाड़ी अपने आप साइड होनी चाहिए ना। वाह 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 वाह, क्या सीन भाई। सस्ते का पिल्लू है इधर, इसको पहले पेल देता हूँ। हाँ चल चलो प्राणियों, खाना परोस लिया है आपका, खा लीजिए। भाई साहब ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी, ये तो डिफेंडर की बराबरी कर रही है थोड़ी थोड़ी। कैसा ही दनका, बिना किसी दिक्कत के कार ऊपर तक चढ़ गई है एकदम टॉप पर। ये देखो guys, we are at the highest point of this mountain. और यहाँ पर हमें कोई प्राणी नहीं मिल सकते शिकार करने के लिए, क्योंकि वो तो नीचे रहते हैं ना। सो, यहाँ पर दो तीन सेल्फीज क्लिक करते हैं, शाम को स्टोरी डालेंगे और चलते हैं नीचे अभी फटाफट। यहाँ पे क्या करेंगे रुक के, थोड़ी ना हम कैंपिंग करने आए हैं। गाइस वैसे हम कैंपिंग का प्लान भी कर सकते हैं, पर वो बाद में कर लेंगे, क्योंकि आज शाम को हमें एक इवेंट के लिए जाना है। Let's go, चलते हैं नीचे। अरे मोरी मैया, दादा रे दादा, ये क्या हुई मेरे साथ? <laughs> मेरे थार का ये क्या हाल हो गया। मैंने इतना ट्रस्ट किया था थार पे कि थार नहीं बेंट होगी, पर ये तो हो गई यार। भाई उसे क्या बोल सकते हैं, तूने ऑफ रोडिंग ही ऐसी करी है। चलो कोई ना, चल तो रही है ठीक से, बाकी गाड़ियां तो इतनी भी नहीं चलती, कूड़ा हो जाता सबका।
ओए फ्रैंकलिन, मामा के सर पे बैठ रहा है तू, दिमाग में मत जा। मेरी गाड़ी का क्या कर दिया, मेरी गाड़ी भर के दे अभी।
मामा तुमको पता नहीं है डिफेंडर को नीट करने के लिए मैंने कौन सा मैकेनिक रखा है। इतना टॉप लेवल का मैकेनिक है ना, आपकी तरफ जैसे पहले थी ना वैसे कर देगा, आप टेंशन मत लो।
हाँ हाँ मेरे भांजे, कोई दिक्कत नहीं है वैसे अगर ये स्क्रैप में भी गई तो, क्योंकि जो घर पे डिफेंडर है वो मेरी हो गई आज से फिर।
ओ मामा लेके जाओ अभी क्या अभी, डिफेंडर क्या चीज है आपके सामने। आ मैं फिर से बड़े दरोड़े की प्लानिंग कर रहा हूँ, डिफेंडर क्या फिर से ले लूंगा, वो क्या उसमें क्या बड़ी चीज है क्या बहुत। चलो गाइस बहुत हो गई अपनी ऑफ रोडिंग, अभी थोड़ी शिकार भी कर लेते हैं। देखो सामने मेरे को किसी का दिखा है, पट से चड्डी शॉट। दोस्तों प्राणी बहुत कम मिल रहे शिकार करने के लिए, और अभी आप मेरा प्लान देखो, बस प्लान बी, सादा काम नहीं भाई साहब, पाखर मारेगा अभी। आजा मेरे टप्पे में, अभी मैं ठाकरों को कॉल करके बुलाऊंगा और फिर ठाकर लोग आएंगे और जाके इसका कालवन बनाएंगे और फिर मेरे को इनवाइट करेंगे खाने के लिए, और फिर मैं जाऊंगा। कुछ नया तो मिलेगा खाने के लिए। क्या फ्रैंकलिन को चिकन खा खा के बहुत वैताग आया है। अभी देखते हैं कैसा लगता है पाखरों का खा के। गाइस वैसे मैंने कुछ टाइम पहले आपको बताया था ना कि शाम को हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट के लिए जाना है, तो ये है वो वाला इवेंट जहां पर बहुत ही बड़ी डीजे मिक्सर गर्ल का आगमन हुआ है और इस इवेंट में लाखों लोग शामिल हुए हैं। शिनचैन बहुत जिद कर रहा था इसलिए फ्रैंकलिन आया, नहीं तो फ्रैंकलिन ऐसे छोटे-मोटे इवेंट में हट बिल्कुल नहीं जाता। तो चलो यहाँ पर चलते हैं, भीड़ तो दिख रही है यहाँ पर। ओए तेरे बाप की पेंट है क्या, तू किसको रोक रहा है रे, शर्म नहीं आती क्या तेरे को? कुछ दिनों में बहुत बड़ा गैंगस्टर बनने वाला हूँ, नाम याद रख फ्रैंकलिन। मैं ना अभी पूरा राडा करने वाला है। अभी लामार को कॉल लगाता हूँ, हल्के में ले रहा है भाई को। लामार अपनी पूरी व्यवस्था कर देगा, उसका पॉलिटिशियन से कांटेक्ट है इधर के। दोस्तों मेरे पाँव दुखने लगे नाच नाच के, अभी चलता हूँ जरा बाहर मोकड़ा श्वास लेने। ये शिनचैन के पाँव नहीं दुख रहे, ये अभी भी नाच रहा है। तो चलो गाइज आज के एपिसोड में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना।
नको टाकू मला गोड डोकं झालं तुझं येड. नको टाकू मला गोड डोकं झालं तुझं येड. नको टाकू.